नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका YouTube channel competition boss पर और मैं हूं Nitesh. दोस्तों, pedagogy के 30 क्वेश्चंस मैंने बनाए थे, मुझे लगा आपको पसंद तो आए, लेकिन आप लोग चाहते हैं कि आपको क्वेश्चंस स्क्रीन पर दिखते रहें ताकि ये लगे कि ये क्वेश्चंस मैं कहीं से बता रहा हूं और आपको दिखते भी रहें। अच्छा, इससे आपको नोट करने में सुविधा होगी। यहाँ एक चीज़ और मैं आपको बता दूं, वो आपका कहना मैंने मान लिया है और आपको ये क्वेश्चन जो है स्क्रीन पर दिखेंगे और आप चाहें तो इन्हें जो है PDF के रूप में डाउनलोड भी कर सकते हैं। इसका लिंक भी मैं आपको यहाँ दे दूंगा। अब सबसे बेहतरीन बात, तो एक रिक्वेस्ट मेरी आपसे यही है, सबसे पहली तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक कर दें। लेकिन इससे बड़ी रिक्वेस्ट ये है कि प्लीज़ आप अपने नोट्स बनाएं ताकि आपको आदत पड़े अच्छी और आपको इससे याद भी रहेगा, जाकि आपके नंबर ज़्यादा से ज़्यादा आ सकते हैं। यहाँ इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा वो क्वेश्चन जो बार बार रिपीट होते हैं और पिछले एग्जाम्स में आ चुके हैं। CTET, UPTET, MP TET, Chhattisgarh TET, Rajasthan TET, Haryana TET, सभी में ये सवाल आते हैं। शिक्षा का अधिकार अधिनियम से यहाँ मैंने सवाल चुने हैं जो आपके लिए किसी भी एग्जाम में काफ़ी यूजफुल साबित होंगे। तो आइए देखते हैं आज के 30 क्वेश्चंस। तो देखिए, यहाँ पहला क्वेश्चन जो है ये है क्रियात्मक अनुसंधान का उद्देश्य। ठीक है, इसमें आपका जवाब होगा विद्यालय तथा कक्षा की शैक्षिक कार्य प्रणाली में सुधार लाना। ठीक है, पहला क्वेश्चन है, फिर रिपीट कर देता हूं, क्रियात्मक अनुसंधान का उद्देश्य क्या है? जवाब है इसका विद्यालय तथा कक्षा की शैक्षिक कार्य प्रणाली में सुधार लाना। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं 2 नंबर, यह है क्रियात्मक अनुसंधान के संबंध में कौन सा कथन सही है? इसका जवाब है स्थानीय स्तर पर रोजमर्रा की समस्या के समाधान के लिए क्रियात्मक अनुसंधान किया जाता है। तो क्रियात्मक अनुसंधान क्यों किया जाता है? रोजमर्रा की समस्या के समाधान के लिए। फिर अगला सवाल है क्रियात्मक अनुसंधान का प्रमुख कार्य क्या है? ठीक है, तो इसका प्रमुख कार्य मैंने आपको बताया था, जैसा कि क्रियात्मक अनुसंधान का प्रमुख कार्य है रोजाना आने वाली समस्याओं का समाधान। तो सवाल कैसे भी पूछा जा सकता है, ठीक है, इसलिए सवाल को हर तरीके से यहाँ शामिल किया गया है। अब अगला सवाल है क्रियात्मक अनुसंधान का केंद्र बिंदु क्या है, कि उसका सेंटर पॉइंट क्या है? तो आपका क्या है, संदर्भगत समयबद्ध होना, यानी कि सही संदर्भ होना चाहिए, सही समय होना चाहिए, तभी समस्या का समाधान हो पाएगा। ये इसका उत्तर यहां आपको दिख रहा होगा। अगला सवाल हम देखते हैं, एक अध्यापक अध्यापिका को किसी विषय की अपनी अवबोधनात्मक को प्रतिबंधित करते हुए संकल्पनात्मक मानचित्र का निर्माण करने को कहता है। वो क्या कहता है एक अध्यापक किसी अध्यापिका को कि वो अपनी अवबोधनात्मकता को प्रतिबंधित कर ले और संकल्पनात्मक मानचित्र है जो है उसका निर्माण करे। तो इसका क्या अर्थ होता है? इसका अर्थ है रचनात्मक आकलन करना, यानी कि वो जो शिक्षक है उस शिक्षिका के रचनात्मकता जो है उसकी उसका आकलन कर रहा है, यानी कि वो उस मानचित्र को बना पाती है अथवा नहीं।
अगला सवाल हम देखते हैं यहाँ। अगला सवाल है कि निःशुल्क एवं अनिवार्य बाल शिक्षा अधिकार नियम 2010 के तहत पड़ोस की सीमा जिसमें विद्यालय स्थापित किया जाना है। तो सवाल का संदर्भ समझ लीजिए कि दो विद्यालयों के बीच गैप पूछ रहा है, कौन से? प्राइमरी, यानी कि पहली से पांचवी तक के स्कूल में। तो एक किलोमीटर का गैप यहां होना चाहिए। तो इसका जवाब देखिए दिया हुआ है कि एक से पांच कक्षाओं के लिए एक किलोमीटर की पैदल दूरी, यानी कि माना जाता है कि बच्चे इससे अधिक दूर चलेंगे तो उन्हें तकलीफ होगी। ठीक है, अगला सवाल, बाल शिक्षा अधिकार अधिनियम 2009 के अंतर्गत केंद्र और राज्य सरकारों के मध्य कोष का साझेदारी अनुपात है, यानी कि सेंटर और स्टेट गवर्नमेंट के बीच जब एमओयू हुआ था तो उसमें यह तय हुआ था कि इतना परसेंट खर्चा राज्य सरकार करेगी और इतना परसेंट सेंटर गवर्नमेंट करेगी। तो ये जो अनुपात था वो है पैंसठ और पैंतीस परसेंट का, यानी कि पैंसठ परसेंट करेगी सेंटर गवर्नमेंट और पैंतीस परसेंट करेगी राज्य सरकार। यह आपका सवाल था। अगला सवाल जो है वो है निःशुल्क एवं अनिवार्य बाल शिक्षा अधिकार अधिनियम 2009, ठीक है ना, अधिनियम निःशुल्क एवं अनिवार्य बाल शिक्षा अधिकार अधिनियम 2009 के अनुसार 200 बालकों पर शिक्षकों की संख्या कितनी होनी चाहिए? 200 बालकों पर टीचर कितने होंगे? तो इसमें जो जवाब है वो है आपके फाइव, यानी कि पांच टीचर्स होने चाहिए 200 बच्चों पर। अगला सवाल है निःशुल्क एवं अनिवार्य बाल शिक्षा अधिकार अधिनियम 2009 का विस्तार किस स्टेट में नहीं है? तो देखो जम्मू कश्मीर की स्थिति थोड़ी सी अलग है, वहां 370, 370 जो है धारा लागू है, इसलिए काफी सारे नियम कायदे वहां लागू नहीं होते, इसलिए शिक्षा का अधिकार अधिनियम और आरटीआई भी वहां लागू नहीं होती है। तो जो राज्य कौन सा है फिर वो, इसका जवाब होगा आपका जम्मू कश्मीर। अगला सवाल है संविधान के किस संशोधन द्वारा, संविधान का संशोधन पूछ रहा है कि किस संशोधन द्वारा पूर्व में भी बालकों को अनिवार्य एवं मूल शिक्षा प्रदान किया जाना आवश्यक किया गया था, यानी कि आरटीई से पहले, तो वो है छियासीवां संविधान संशोधन। कब हुआ था ये? 2002 में। तो 2002 में भी यानी कि छियासीवां संविधान संशोधन क्या कहता है कि बच्चों को अनिवार्य और मूल शिक्षा देना जरूरी है। प्रारंभिक शिक्षा में कक्षा कौन कौन सी सम्मिलित है? तो हमें सबको पता है कि ये पहली से लेकर के आठवीं तक प्रारंभिक के तहत ही आता है। अगला जवाब सवाल है निःशुल्क एवं अनिवार्य बाल शिक्षा अधिकार अधिनियम 2009 को लोकसभा में कब पारित किया गया? तो ये 4 अगस्त 2009 इसकी डेट थी जब इसे लोकसभा में पारित किया गया। तो आपको पता है कोई भी अधिनियम जो है वो पारित कब होता है? पहले लोकसभा, फिर राज्यसभा और फिर राष्ट्रपति की मोहर लगती है, तब वो नियम बन जाता है। ठीक है, अच्छा अगला बाल शिक्षा अधिकार अधिनियम 2009 के तहत निजी विद्यालयों को कितनी प्रतिशत सीटें आरक्षित करना अनिवार्य है? आरटीई के तहत पर स्कूल में कितनी सीट होंगी? 25% सीटें वहां अनिवार्य रूप से आरटीई के लिए होती हैं, यानी कि इसमें आरटीई के तहत एडमिशन बच्चों का करवाया जा सकता है। अगला सवाल है निःशुल्क और अनिवार्य बाल शिक्षा अधिकार अधिनियम 2009 की कौन सी धारा राज्य सरकार को नियम बनाने की शक्ति देती है? किस धारा में राज्य सरकार नियम बना सकती है आरटीई के लिए? तो वह है धारा 38। देखो ये सवाल वो है जब क्वेश्चन थोड़ा सा टिपिकल होता है क्वेश्चन पेपर तो, तो ये सवाल आपको देखने को मिलेंगे। अगला सवाल है आपका कि 25% आरक्षित सीटों पर 6 से 14 वर्ष तक के बच्चों की अगर फीस वसूली जाती है तो क्या जुर्माना होगा? तो पहली बात क्लियर हो गई कि आरटीई किसके लिए? 6 से 14 वर्ष तक के बच्चों के लिए। अगर आरटीई के तहत भी फीस कोई ले रहा है तो उस पर जमाना जुर्माना कितना होगा? जो भी फीस वो ले रहा है उसका सीधा 10 गुना जुर्माना उसको देना होगा। ठीक है, आरटीई 2009 के तहत अभिभावकों के इंटरव्यू और बच्चों की स्क्रीनिंग अगर कोई करता है तो उसे कितनी सजा मिलेगी? पच्चीस हजार रुपए उस पर जुर्माना लगाया जाएगा। अगर अब बच्चों का कोई इंटरव्यू ले रहा है अभिभावकों का या बच्चे की स्क्रीनिंग कर रहा है, यानी कि बिना अभिभावकों के इंटरव्यू और बच्चे की स्क्रीनिंग, इसके बिना एडमिशन लेना होगा। ठीक है, पर आपको हिम्मत आपको करनी होगी, शिकायत आपको करनी पड़ेगी डीओ ऑफिस में, तभी कार्रवाई होती है। ठीक है, आरटीई 2009 के तहत आम नागरिक को क्या अधिकार दिए गए हैं? ठीक है भाई, वो अपने बच्चों को आरटीई के तहत एडमिशन करवा सकता है, कोई फीस ले रहा है तो उसकी शिकायत करवा सकता है। ठीक है ना, अगर कोई बच्चों को एडमिशन देने से मना कर रहा है तो भी उसकी शिकायत जो है दी जा सकती है। ठीक है, विद्यालय प्रबंध समिति की कार्य समिति की बैठकों के लिए गणपूर्ति कितने सदस्यों की होती है? एसएमसी होती है ना, शाला मैनेजमेंट कमेटी, जिसको कहते हैं विद्यालय प्रबंध समिति। इसकी कार्य समिति में अगर गणपूर्ति की बात करें तो थ्री फोर यानी कि तीन बटा चार सदस्य उपस्थित होना जरूरी है, तभी इसकी गणपूर्ति मानी जाएगी। अब आरटीआई की बात हम कर रहे हैं 2009 के तहत कितने वर्ष के बालकों को निःशुल्क शिक्षा का अधिकार अधिनियम प्राप्त है, ये मैंने आपको बताया 6 से 14 वर्ष तक के बच्चों को। अगला सवाल है कि बिना आरटीआई 2009 के तहत है ना <clears throat> सरकारी मान्यता वाले स्कूल के लिए क्या सजा निर्धारित है? यदि कोई स्कूल ऐसा है जो आरटीई के तहत सीटें आरक्षित करता ही नहीं है, है ना, वो कहता है हमारे यहाँ तो आरटीई की सीटें ही नहीं है 25%, तो उसके लिए क्या सजा होगी? उस पर 1 लाख रुपए जुर्माना किया जाएगा फर्स्ट टाइम में, पहले टाइम में उस पर 1 लाख रुपए का जुर्माना, आगे और भी सजाएं उसकी निर्धारित है, मान्यता भी निरस्त हो सकती है। किसी ग्रामीण या शहरी क्षेत्र में विद्यालय नहीं है तो बच्चों को शिक्षा की जिम्मेदारी किसकी है? सरकार की है। इसीलिए सरकार गांवों में और शहरों में, ढाणियों में सभी जगह सरकारी स्कूल खोले जाते हैं, है ना। अगला सवाल है कि कक्षा 1 से 5 तक के बालकों के संबंध में विद्यालय आसपास के कितने किलोमीटर की दूरी के भीतर स्थापित किया जाएगा? आरटीई के तहत दो विद्यालयों का गैप पूछ रहा है, तो मैंने आपको पहले बताया था 1 किलोमीटर में होना चाहिए, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। अगला सवाल है आरटीई 2009 के तहत अध्यापकों के प्रशिक्षण के लिए मानकों का विकल्प फिर सुनो, आरटीई 2009 के तहत अध्यापकों के प्रशिक्षण यानी कि ट्रेनिंग के लिए मानकों का विकास व लागू करने का अधिकार किसको दिया गया है? यानी कि ट्रेनिंग के लिए मानक है ना, और कोई भी नियम अगर बनाना है तो वो किसको अधिकार होगा? केंद्र सरकार को। तीन तरह की सूची है, केंद्रीय सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची। तो केंद्र सरकार कानून बनाती है, राज्य सरकार भी कानून बनाती है। कुछ नियम ऐसे होते हैं जिस पर दोनों में टकराव हो जाता है, तो वहां केंद्र सरकार को अधिकार होता है कि वो उस पर फाइनल नियम बनाए और वही मान्य होता है। अगला सवाल है, नवीकरण अनुसंधान योजना निर्माण के लिए राज्य सरकार को तकनीकी व संसाधन कौन उपलब्ध करवाएगा? तो राज्य सरकार को टेक्निकल साधन कौन देता है? सीधी सी बात है, सेंट्रल गवर्नमेंट देती है, क्योंकि उससे ऊपर का ही उसको उपलब्ध करवाएगा तो वो सेंट्रल गवर्नमेंट होती है, है ना। अगला सवाल, कक्षा 6 से 8 के बालकों के संबंध में विद्यालय आसपास से कितने किलोमीटर की दूरी के भीतर स्थापित किया जाएगा? पहली बात थी 1 टू 5, तो 1 किलोमीटर की दूरी में, 6 से 8 तक की बात आती है तो किलोमीटर हो जाएंगे 3। तो 1 से 5 तक के स्कूल करने चाहिए आरटीई के तहत 1 किलोमीटर की दूरी में, दो स्कूलों के बीच 1 किलोमीटर का अंतर होना चाहिए। और अगर 6 से 8 तक के स्कूल है तो आरटीई के तहत ही वो होंगे आपके 3 किलोमीटर के गैप में, इससे ज्यादा गैप नहीं हो सकता। अगला सवाल है कि आरटीई 2009 के तहत सरकार के क्या कर्तव्य हैं? तो इसमें बंच दिया हुआ है, वो बंच आपको क्लिक करना पड़ेगा। 6 से 14 तक के प्रत्येक बच्चे को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा देना, ठीक है ना। आसपास उसके विद्यालय उपलब्ध कराना, यानी कि उसके रेजिडेंस से 1 किलोमीटर दूर नहीं होना चाहिए, ठीक है ना। और सरकार धारा 4 में विनिर्दिष्ट विशेष जो नियम है उनका जो है पालन करेगी। अब आरटीआई के तहत किस कक्षा तक बच्चों को रोका या निष्कासित नहीं किया जा सकता? यानी कि आरटीआई ये कहता है कि एक कक्षा का स्टेटस है उस तक आपको बच्चों को पढ़ाना ही है, कोई भी स्कूल उस बच्चे को एडमिशन करने से नहीं रोक सकता और इस कक्षा को पास कराए बिना उसको बाहर नहीं भेज सकता, फीस जमा नहीं है तो भी। तो वो कक्षा कौन सी है? 8, यानी 8वीं तक उसको शिक्षा देनी ही होगी। अगला सवाल, आरटीआई 2009 के अनुसार विद्यालय प्राप्त अनुदान का कितना प्रतिशत निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा पर व्यय करेगा? कुछ स्कूल ऐसे होते हैं जिनको सरकार ऐड देती है, तो ये पूछ रहा है कि उसमें से कितना परसेंट उसे आरटीई पर खर्च करना होगा, निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा पर खर्च करना होगा, तो 25% उसे ऐसा खर्च करना होगा। अब इसमें पूछ रहा है कि प्रवेश रोकने के एवं निष्कासित संबंधित प्रतिषेध क्या है, यानी कि आरटीई के तहत मान लीजिए कोई आपके बच्चे को एडमिशन नहीं देता है या एडमिशन लेने के बाद उसे निकाल देता है, तो उसके लिए प्रतिषेध यानी कि उस फिर उसको कैसे रोका जाए, उस स्कूल पे क्या कार्रवाई की जाए, ये पूछ रहा है। तो इसका क्या है, कई बार क्या होता है स्कूल में हम जाते हैं तो बच्चे की आयु संबंधी बात की जाती है कि इसकी उम्र कितनी है और इसके प्रमाण पत्र दो। अगर आपके पास प्रमाण पत्र नहीं है ना तो भी स्कूल को एडमिशन देना पड़ेगा। तो ये क्या कह रहा है, किसी बालक की आयु का सबूत नहीं होने के कारण विद्यालय से वंचित नहीं किया जा सकता, ठीक है। अगर उसका एज सर्टिफिकेट नहीं है, उसका बर्थ सर्टिफिकेट नहीं है, तो भी कोई स्कूल बच्चे को एडमिशन से मना नहीं कर सकता। आप डंके की चोट पर एडमिशन ले सकते हैं, हिम्मत आपको करनी पड़ेगी। स्कूल पावरफुल होते हैं, उनकी सेटिंग होती है अधिकारियों से, लेकिन आप जो शिकायत करेंगे, कोर्ट में मैटर को घसीटेंगे तो उसको एडमिशन देना पड़ेगा।
अगली चीज, प्रवेश प्राप्त विद्यार्थियों को किसी भी कक्षा में नहीं रोका जा सकता। एक बार एडमिशन हो गया तो उसे आगे की कक्षा में जाने से नहीं रोक सकते, ठीक है ना, आरटीई के तहत। फिर और प्राथमिक शिक्षा पूरी किए बिना, यानी कि आठवीं तक की शिक्षा पूरी किए बिना उसे बाहर भी नहीं निकाला जा सकता। तो ये तीनों चीजें क्लियर होनी चाहिए। अब शिक्षा का अधिकार की प्रकृति कैसी है? भाई शिक्षा का अधिकार एक अधिनियम बन चुका है, तो संविधान ने इसकी परमिशन दी है, है ना, 2002 संविधान संशोधन 86, तो इसका मतलब वो एक संवैधानिक अधिकार है। तो आरटीई जो है उसके अधिकार की प्रकृति कैसी है? संवैधानिक है, ठीक है ना। कैसी प्रकृति है? संवैधानिक है। आरटीई 2009 में शारीरिक दंड एवं मानसिक उत्पीड़न का क्या प्रतिषेध है? यदि कोई स्कूल बच्चों को शारीरिक दंड दे रहा है या मानसिक उत्पीड़न उसका कर रहा है तो उसको कैसे रोकेंगे? भाई सीधी सी बात है कि ये पूरी तरीके से प्रतिबंधित है, आप उसके खिलाफ एफआईआर दर्ज करवा सकते हैं, ठीक है ना। अगला सवाल, विद्यालय प्रबंधन समिति यानी कि एसएमसी का पुनर्गठन कितने वर्ष के बाद होगा? यानी कि एक समिति दो साल के लिए गठित होती है, आपको पुनर्गठन करना है तो आप दो साल बाद पुनर्गठन कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा, ये थे आज के थर्टी क्वेश्चन। अगर वीडियो पसंद आया तो इसे आप लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो, और बेल आइकन दबा देंगे तो आपको मेरे वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। आज के लिए इस वीडियो में इतना ही, ऐसे ही किसी यूजफुल वीडियो में फिर मिलता हूं आपको, तब तक के लिए नमस्कार।